मध्यप्रदेश विधानसभा का शीतकालीन सत्र आज से शुरू हो गया है। सत्र के पहले दिन दिवंगत विधायकों के निधन के उल्लेख के साथ उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। साथ ही विधानसभा भवन में वास्तु दोष पर सदन में चिंता व्यक्त की गई। सदन की कार्यवाही शुरू होते ही स्पीकर डॉक्टर सीतासरन शर्मा ने विधायकों के निधन का उल्लेख किया। इनमें विधायक महेंद्र सिंह कालूखेड़ा, राम सिंह यादव, पूर्व विधायक प्रभुदयाल गहलोत, भूतपूर्व विधायक शालिग्राम श्रीवास्तव, रामरतन चतुर्वेदी, रामखिलावन, धनसुखलाल भाचावत, विजय नारायण राय, रतन सिंह भाबर, पूर्व केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम लाल कौशिक, संतोष मोहन देव, प्रियरंजन दास मुंशी, माखनलाल फोतेदार, सुल्तान अहमद, प्रोफेसर सांवरलाल जाट, तस्लीमुद्दीन सहित भारतीय वायुसेना के पूर्व air chief marshal Arjan Singh शामिल हैं। सदस्यों ने इन सभी दिवंगतों को श्रद्धांजलि दी। इससे पहले चित्रकूट से नवनिर्वाचित विधायक नीलांशु चतुर्वेदी ने पद की शपथ ग्रहण की। उन्हें विधानसभा अध्यक्ष सीतासरन शर्मा ने शपथ दिलाई। सदन में आज सत्रह दिवंगतों को श्रद्धांजलि दी गई, जिसमें वर्तमान विधानसभा के दो विधायक महेंद्र सिंह कालूखेड़ा और राम सिंह यादव का भी स्मरण किया गया। निधन के उल्लेख के दौरान पिछोर के कांग्रेस विधायक केपी सिंह ने कहा कि चौदहवीं विधानसभा में अभी तक नौ विधायकों का आकस्मिक निधन हो गया है। बड़ा अटपटा लगता है, पता नहीं नियति क्या चाहती है। साथ ही उन्होंने कहा कि अध्यक्ष महोदय भी वास्तुदोष में विश्वास रखते हैं तो फिर एक बार यहां का वास्तु दोष दिखवा लेना चाहिए और शांति के लिए कुछ कर्मकांड भी करवाना चाहिए। केपी सिंह ने सदन में संसदीय कार्य मंत्री से भी इस मामले में विचार करने के लिए कहा। सदन के बाहर भी विधायक विधानसभा के वास्तु दोष से चिंतित नजर आए। सहकारिता मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि अगर मन में कोई चिंता है तो फिर एक बार विधानसभा की वास्तु शांति करवा ही लेना चाहिए, इससे किसी को कोई नुकसान तो होगा नहीं। मालूम हो कि 21 साल में 33 से ज्यादा विधायकों का निधन हो चुका है। विश्व विख्यात आर्किटेक्ट चार्ल्स कोरिया ने इस नए विधानसभा भवन का डिजाइन बनाया था और 21 साल पहले 3 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को नई विधानसभा भवन में विधानसभा स्थानांतरित हुई थी। तब से ये सवाल लगातार उठता रहा है कि नए विधानसभा भवन में वास्तु दोष है और इसके कारण यहां विधायकों की अकाल मृत्यु हो जाती है। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष श्रीनिवास तिवारी भी एक बार विधानसभा भवन में वास्तु पूजा करवा चुके हैं। विधायकों को श्रद्धांजलि के बाद सदन की कार्यवाही दिनभर के लिए स्थगित कर दी गई। सदन की कार्यसूची में आज दो विधेयक भी शामिल रहे। इनमें मध्यप्रदेश सहकारी सोसायटी संशोधन और नगर पालिका विधि संशोधन विधेयक शामिल हैं। इनको विधि और विधायी मंत्री रामपाल सिंह को प्रस्तुत करना था, लेकिन इन्हें पेश नहीं किया जा सका।
इन्हें अगले कार्यदिवस में सदन में पेश किया जाएगा। कई विधायकों ने सरकार से लिखित सवाल पूछे। उनके जवाब भी सरकार की ओर से लिखित में ही दिए गए। ज्यादातर सवाल कृषि और सहकारिता विभाग से संबंधित रहे। विधायक सोहनलाल बाल्मिक ने कृषि मंत्री से मंदसौर किसान आंदोलन से जुड़ा सवाल पूछा। उन्होंने जानना चाहा कि मंदसौर जिले में इसी वर्ष छह जून को आंदोलित किसानों पर गोली चलाई गई, जिसमें सात किसानों की मृत्यु हुई थी। सरकार ने मृत किसानों के परिजनों को एक एक करोड़ रुपए की सहायता राशि देने की घोषणा की थी। क्या किसानों के परिजनों को ये राशि मिल चुकी है? इस पर कृषि मंत्री ने लिखित उत्तर में जवाब हां में दिया। विधायक बाल्मिक ने ये चिंता भी जाहिर की कि मौसम की मार के कारण फसल चौपट हुई। जो फसल हुई उसका सही दाम भी किसानों को नहीं मिल रहा है। ऐसे में कर्ज लेने वाले किसानों को बैंक अधिकारी कर्ज चुकाने के लिए दबाव डाल रहे हैं। परेशान किसान आत्महत्या को मजबूर हैं। उन्होंने सवाल किया कि परासिया विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत तहसील उमरेठ के ग्राम कचराम में कर्ज में डूबे किसान श्याम कुमार यदुवंशी, जिसने बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अधिकारी, महिंद्रा फाइनेंस कंपनी के अधिकारी और विद्युत विभाग के अधिकारियों की निरंतर प्रताड़ना के कारण 21 जून को कीटनाशक दवा पीकर आत्महत्या कर ली। आत्महत्या करने वाले किसान के परिजन को भी सहायता राशि दी जाए, साथ ही जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। विधायक दिलीप सिंह शेखावत ने जल संसाधन से जानना चाहा कि मुख्यमंत्री विधानसभा क्षेत्र नागदा खाचरौद में 10 जनवरी 2016 के दौरे के दौरान कुंडेल नदी पर स्टॉप डैम निर्माण करने की घोषणा की थी, लेकिन ये काम अभी तक पूरा नहीं हुआ। उन्होंने जानना चाहा कि मुख्यमंत्री की घोषणा कब तक पूरी हो जाएगी। इस पर मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने लिखित उत्तर में बताया कि काम प्रस्तावित है। विधायक कुंवर विक्रम सिंह ने लिखित सवाल किया कि विस्तार सुधार कार्यक्रम आत्मा अंतर्गत जिला छतरपुर में कृषक प्रशिक्षण, कृषक भ्रमण और कृषि विज्ञान मेले में वर्ष 2013-14, 14-15 और 15-16 में कितनी राशि व्यय की गई? क्या कृषकों की सूची मनमानी तरीके से बनाकर शासन की राशि का दुरुपयोग किया जाता है? जैविक खेती प्रोत्साहन योजना के लिए जिला छतरपुर में खर्च की गई राशि का विवरण भी उन्होंने जानना चाहा। विधायक प्रदीप अग्रवाल ने सहकारिता मंत्री से जानना चाहा कि मध्यप्रदेश राज्य सहकारी कृषि और ग्रामीण विकास बैंक एवं जिला सहकारी कृषि और ग्रामीण विकास बैंक मर्यादित के कर्मचारियों को अन्य विभाग में संविलियन करने के लिए जो योजना बनाई गई है, उसके अंतर्गत किन किन कर्मचारियों को किस किस पद पर किस किस विभाग में संविलियन कर कहां कहां पदस्थ किया गया है और साथ ही किन किन का संविलियन होना शेष है। उन्होंने इसकी पूरी जानकारी मंत्री से मांगी। साथ ही ये भी जानना चाहा कि जिन कर्मचारियों का संविलियन अभी तक नहीं किया गया, उनके संविलियन न होने के क्या कारण हैं। उनके लिए विभाग की कार्य योजना भी उन्होंने पूछी। विधायक सुशील कुमार तिवारी ने लोक निर्माण मंत्री से लिखित सवाल के माध्यम से जानना चाहा कि विधानसभा क्षेत्र पनागर के अंतर्गत एनएच सात से कारीवाह, एनएच सात से बमनौदा।
एनएच सात से मोहनिया कुशनेर सड़कों के निर्माण और सुधार के लिए क्या प्राक्कलन बनाए गए हैं? यदि हाँ तो क्या वित्तीय व्यवस्था न होने के कारण ये सड़कें स्वीकृत नहीं की गई हैं? उन्होंने ये भी जानना चाहा कि क्या आम जनता की आवश्यकताओं के आधार पर सड़कों का निर्माण किया जाता है? यदि हाँ तो इन अति आवश्यक सड़कों के लिए बजट का प्रावधान क्यों नहीं है? विधायक हितेन्द्र सिंह ध्यान सिंह सोलंकी ने जल संसाधन मंत्री से जानना चाहा कि क्या बड़वाह विधानसभा क्षेत्र के काटकुट क्षेत्र में पानी की कमी और किसानों का कृषि सिंचित रकबा बढ़ाने के लिए प्रश्नकर्ता ने सुखाड़ी नदी पर बाँध और सातसोई नामक स्थान पर बाँध निर्माण के संबंध में प्रस्ताव भेजे हैं, यदि हाँ तो प्राप्त प्रस्ताव पर विभाग द्वारा क्या कार्रवाई की गई है। इसी प्रकार विधायक हर्ष यादव ने कृषि मंत्री से फसल बीमा से जुड़ा लिखित सवाल पूछा। उन्होंने जानना चाहा कि सागर जिला अंतर्गत खरीफ 2016 में सोयाबीन और उड़द की फसल का कितने अऋणी किसानों ने फसल बीमा कराया था। उन्होंने इसका तहसीलवार ब्यौरा मांगा। साथ ही पूछा कि सागर जिले में कितने कृषकों को फसल बीमा की राशि का भुगतान कर दिया गया है, किन किन पटवारी हलकों में कितने किसानों को किस कारण से फसल बीमा राशि का भुगतान नहीं किया गया है। साथ ही ये भी जानना चाहा कि क्या सागर जिले में अऋणी किसानों को आज दिनांक तक फसल बीमा राशि का भुगतान नहीं किया गया है। इसके लिए शासन ने अब तक क्या कार्रवाई की है और कब तक जिले के अऋणी किसानों को फसल बीमे की राशि का भुगतान किया जाएगा। विधायक सतीश मालवीय ने लोक निर्माण मंत्री से लिखित सवाल के माध्यम से पूछा कि उज्जैन इंदौर फोरलेन मार्ग का निर्माण कब पूर्ण किया गया और कितनी राशि व्यय की गई तथा टोल वसूली किस दिन से प्रारंभ की गई थी, उसकी क्या क्या शर्तें थी। साथ ही वर्तमान में उज्जैन इंदौर रोड का मेंटेनेंस कब से नहीं किया गया है और वर्तमान में सड़क की क्या स्थिति है। अक्टूबर 2016 से अक्टूबर 2017 तक इस सड़क पर कितनी दुर्घटनाएँ हुई। विधायक जीतू पटवारी ने भी कृषि मंत्री से लिखित सवाल पूछा। उनका सवाल भावांतर योजना से जुड़ा था। उन्होंने जानना चाहा कि भावांतर योजना में अब तक कितने किसानों के पंजीकरण हुए, कितनों ने किस फसल के लिए अंतर प्राप्ति हेतु आवेदन दिया। भावांतर योजना से लाभान्वित होने वाले किसानों की संख्या तथा उन्हें कुल प्राप्त राशि का अंतर भी पूछा। साथ ही ये भी पूछा कि भावांतर योजना के तहत कौन कौन सी फसल है तथा उस फसल पर मिलने वाले भावांतर का फॉर्मूला क्या है।